युद्ध के मैदान में बदलने जा रही है दुनिया किसी भी वक्त छिड़ सकता है तीसरा वर्ल्ड वार जंग की आग भड़काएगा ये देश रूस युक्रेन जंग इसराइल और हमास जंग के बीच एक और युद्ध शुरू होता दिख रहा है दमिश्क में इरान के वाड़िजितुतावास पर हमले के बाद मध्यपूर्व में तनाव बढ़ गया है इरान ने हमले कारोप इसराइल पर लगा है इस हमले के बाद से इरान ने इसराइल से बदला लेने की कसम खाई है इरान के सुप्रीम लीडर आयातुल्ला खाने मेई ने बार बार इसराइल को अंजाम भुगतने की धमकी दी है सीरिया में इरान के वाड़िजितुतावास पर हमला हुआ था इस हमले में इरान के दो जनरलों की मौथ हो गई थी जिसके बाद से तहरान की जवाबी कारवाई की आशंका बढ़ गई है और माना जा रहा है कि इरान किसी भी वक्त इसराइल पर हमला कर सकता है अमेरिकी राश्रुपती जो बाइडन की इस बयान से युद्ध के कयास और बढ़ गए है क्योंकि तनाव को देखते हुए अमेरिका समेथ कई देशों ने खास एडवाईजरी जारी की है वहीं अमेरिकी अधिकारियों ने मीडिया के सामने दावा किया है किजल्धी इसराइल के खिलाफ एक बड़े इरानी हमले की आशंका है जिसमें देश के अंदर सैन इलक्षों को निशाना बनाने वाले सौसे अधिक ड्रोन और दरजनों मिसाईले शामिल होंगी इस बात से ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये हमला कितना जादा विध्वनशक होने वाला है इसराइल पर हमले को लेकर इरान को अमेरिका ने चिताबनी जारी की है युद्ध की आशंका बढ़ने के कारण हाल के दिनों में इस्राइल पर इरानी जवाबी हमले के लिए अमेरिका हाई अलर्ट पर है इरान और इस्राइल के बीच बन रहे युद्ध जैसे हालात को देखते हुए अमेरिका ने एडवाईजरी जारी की अमेरिकी विदेश मंत्राले ने इस्राइल में मौझूद अपने राजनाईकों पर यात्रा का प्रतिबंध लगाया है अमेरिकी दूतावास ने इसरायल में अपने राजनाईक कर्मचारियों को येरुशलम, तेलवीव और बीर शेबा के इलाकों से बाहर एहतियातन यात्रा ना करने की सलादी है किसी भी तरह की जरूरत पढ़ने पर दूतावास में भी संपर्क करने को कहा है अमेरिका के साथ साथ भारतिय विदेश मंत्राले ने भारतियों को हिरान और इसरायल ना जाने का सुझाव दिया दोनों देशों में मौजूद भारतियों को भारतिय दूतावास से संपर्क करने की सलादी गई है बता दें कि एप्रिल और मई महीने के बीच भारत से 6,000 मजदूरों को इसरायल भेजने की योजना थी लेकिन खत्रे को देखते हुए फिलहाल विदेश विभाग ने मजदूरों को इसरायल भेजने का फैसला टाल दिया है इसके साथ ही फ्रांस और ब्रिटेन ने भी मध्यपूर्व में भारी तनाव को देखते हुए अपने नागरिकों को इसरायल लेबनान से दूर रहने की सलाह दी है लेकिन इरान का ये विद्वन्शक हमला इसरायल के लिए बड़ी चुनौती साबित होगा कई रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि इसरायल गाजा से युद्ध के बीच पहले ही कई और फोर्सेस का सामना कर रहा है जिसमें हिजबुल्ला समेथ कई और संगठन शामिल है ऐसे में इरान का ये हमला इसरायल के लिए बड़ा ही खातक और विनाशकारी साबित हो सकता है इसरायल हमास युद्ध के बीच इरान का इसरायल पर हमले की तैयारी से पश्चिमेश्या के बड़े इलाकों में भी जंग फैलने का डर पैदा हो गया है झाल झाल